शीवाई हे गुरुजी अकाल पुर्ग की बचनस्यो प्रग्टियो पंथ महाना गरांथ पांथ गुर्मानियें तारे सखल गुराना अग्या पही अकाल की तभी चलायू पंथ सब सिखन को हुकम है गुरु मानियों ग्रंथ वाही गुरु गुरु ग्रंथ जी अबै जहाज उदार जो शर्दातार सीव है गुरु पार उतार नहार खाल सा मेरा रूप है खास खाल से मैं हाँ करू निवास खाल सा मेरा सजन सूरा खाल सा मेरा सत्वर पूरा हाँ खाल से का खाल सा मेरू पूत पूत सा गर बंदेरू खाल सा अकाल पुर्ख की भाज़ परगटे उखाल सा परमातम को माज़ वाई गुरु जी का खाल सा वाई गुरु जी की फती सद्गुरु सेब जी दी महान किर्पा दिनाल अजय पांस सद्गुरु सेब जी दी पावन पवित्रह जूरी दी विच बैठ करकी गुरु की खाल सीदा परकाश दिहाडा बड़ी शर्दा ति पावना दिनाल मना रहे हाँ कत्व दे महिने दे विच तांतान सद्गुरु गुरु नानक दे पाद्शा जी जहान दे उपर चल करकी आई जी में गुरु खाल सा जी किसे बालक दे आउन दा नौ महिने पहला ग्यान हो जान दाई नौ महिने पहला गर्ब दे विच निमदाई ते नौ महिने दे बाद बालक दा परकाश हुन दाई गुरु की खाल से दा जो निमन दिवस है उच्वदां सो अनातरी स्वीत कत्ग दा महिना है कत्ग दी पूर्ण माशी जिदन तान साथ गुरु गुरु नान के दे पाद शाजी जहान दे उपर आई ने उदन गुरु खाल साजी डासी उद तरती दे उपर निम आया फिर गुरु खाल साजी दास पाद शेन लगियां गुरु के खाल से दी रूप रेखा त्यार करनू ते वसाख दे में इने दे विच गुरु का खाल सा परगट हुया है कि दावे गुरु खाल साजी बड़ा बड़ा कारण है पहले समया दे विच आम कणक दी बसन हुंदी सी चुना गुरु खाल साजी किते उन्दा से पानी दियां काटा हुंदी यां सी जाट बचारे मेंद करके मक्की आद गदी रोटी खाके गुजारा करदी साना ते कानक दाटा भी बड़े पागां दिना लबदा अंदा सी कानक दी मशु़ूर बसन हुंदी सी कानक दी बसन गुरु खाल साजी कत्त दे मीने वेच बीजी यांदी है कत्त दे मीने वेच गुरु नानक दे पाथ शाजी ने आके खाल सी दा भीज बीजी आई ते वेसाख दे वेच गुरु खाल साजी एक ये तीनों फाल लगाया खुसत नाम श्रीवाए ते तान गुरु गोगन सिंग साजी ने पंजाब सिखां दे सी सले के ते मुड सुर जीद करकी गुरु का खाल साजी आई एक गुरु के खाल सी दा वेसाख दे उपर गुरु खाल साजी परकाश मारा साजी ने ताँ कीता है वेसाख दा जो जोड मिला ये तान साथ गुरु गुरु अमर्दा साजी पले अमर्दा सुगन तेरे तेरे हुकमा तोहे बाने आवे उन्हाने गुरु खाल साजी शुरू किता से गुरु नानक साहिब जी ने जिना सिकीदा परचार चल करके किता है गुरु नानक साहिब जी किते किते नहीं गए गुरु खाल साजी कोई मुगल देश मारह साहिब जी ने ने शटिया और रोम देश जिन वाजगा लिटली गेंदे नि उत्य हुए जगत बापा नानक जी दे सेन मिल देनी गुरु नानक सहیब जी नि उत्य हुए चर्ण पाए नि किसे ने लिखिया केंदा तारे गिने जाते है, तेरे तारे नंग नाते है दुनियां दे तारे ते गिने जा सकते ने पर गुरु नानक सहीब जी ने जिने तार देते होना दी गिनती कोई ने हो सकती गुरु अमर्दा सहीब जी दा वेला आया सिफ संगतां बहुत ज्यादा हो चुकियां साना ते संगताने आउना ते मारसहिभ जी Just मत्ता टोटेकना ते वापस हो जाना पाई पारव जुलका जी बाबबबड़ा जी पाई गुर्दासहिभ जी ये महान गुरुकें सिखान बेंती किती तान गुरु अमरदासहिभ जी नो सच्चे पादशा संगता हो दियाने मत्हा टेक के वापस हो जान दियाने संगता हो दा आपस हो जोड मिला नहीं होंदा आप जी किरपा करो कि सिखां दा कोई जोड मिला हो या करे मारे जाहिए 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 ज गुर्मत दियां विचारा करनी आ सद्गुरु साहब जी दे अतियास परसांग पढ़ने सुनने गुर्मानी दे सदाथ पक्षनों विचारना ऐनी उन्दह भी लंगर लाया खादा दे चुगलियां कीतियां दे करनों मुड़ गे एनों गुरु खाल साहजी जोड मिलाने जी कैंदे माफ करे हो आजगान बहुता है हो जाए काम हो रहा है एकते बहुते आपा लंगर चार की करन जाने आए भी लंगरा जी बढ़ने आँ की है अनादपुर साहब ले माले दी गाल है उते बहुत सारे नाउजवान गए ते मैं कुछ याभी की कीता केंदे बाबा जी लंगर चार का कीते बड़े सुआद बड़े इसान अजगाल गुरु खाल साहजी जोड मिले हो जोगे दी जोड़दार सुनदाए जोड़ना ते मेलदार सुनदाए मिल करके आपस वेच मिल करके जोड मिल करके बैटना गुरु दी संगत करनी गुरु दा अपदे सर्वन करना इपहला जोड मिला वेसाख दा गुरु अमर्दाथ साहब जी ने मनावना पर रहम कीता है वेसाखी दा जोड मिला सिक इतिहास दे वेच पहला जोड मिला है जिनने वी जोड मिले ने उना सारे हैं दी बन्याद है विसाख दा जोड मिला बाद वेच गुरू खालसा जी बहुत सारे कां सिक संकतां विसाख दे हो लगिया दसमे पाधशा जी ने वी खालसे दा सरजना दे विस विसाख दा जोड मिला चुनिया वोगी विसाख दे उपर अकट बहु जादा हुंदा सी संपरदा ये विद्वान ते कहन देने की दास लगदा अकट होया जेड़े गुरु खाल साजी पड़े लिखे प्रोफेसर लोग ने उना ने लिखे आए पी असी हजार दा इकाट होया सी जेड़न मारा साजी ने खाल साजीया सी सद्गरु साजी जी गुरु तेग वहादर साजी उना ने गुरु खाल साजी ये बचन कीते होई सी जेड़न नामे बादशा गुरु तेग वहादर साजी औरंग जी वह बादशा थे कोल गए ने न ते उरांग जे बादशा करामात था वे खंदा बड़ा शिकीन सी तो कि आजगाल अपना में सुबावी हो जाईए जड़ा बापा करामात वखा दे उन्हों अपा जादा मन दे है तो ते फिर बादशा सी ओ जड़ा भी कोई संत माँ पुर्ख जांदा सी और लुम जे बादशा करामात दखा जड़ा जे तेरे जे ताक्त है सादु मादा गुर्व खाल साजी ओड़क नी परकना चाहाई दा सादु बेयान तुन्दे ने रबधे प्यारे बेयान तुन्दे ने उन्हादा थानी लेना जाइ दा उनानो नम शिकार करनी चाहिए दिया होवे सादू कूरन उरंग जे बादशा कहां लगा गुरु तेख बादर साहब जीनो सच्चे बादशा जी तुसी गुरु नानक शाह दे नामी जो तो दसो जहान दे उपर तुर्क रेंगे जहान दे उपर हिंदू रेंगे नामे बादशा जी कहां लगे देख उरंग जे बादशा खुदा दे हुकम तो बिन पत्ता नी इलदा जे खुदा दा हुकम हुवे ते हवा हुदी या ते पत्ते इलदे ने ते खुदानो हिंदू भी पाुँ देने ते खुदानो मुस्लमान भी पाुँ देने ते दुन्हों ही ऐ जहान दे उपर ने उ कहां लगा नहीं नहीं माराहज मैंनी हे हो जियां कैला जाना नियां उसी फकीरों फक्रों को करामात दिखाओ सचे पादशा गुरू तेग बाद़ साहब जी कहां लगे कहां लगे जे करामात देखनी है ना फिर सवामन मिर्चा ले आ ओ मिर्चा लेके आया ते साहब जी ने ओ मिर्चा पांजा कडाई दे वेच अग जिला देती है ते गुरू खाल साहजी अग दे पर जवाल देनाल अगदे सेख देनालो मिर्चा पुझें लग पन्याने और जिदो मिर्चा साहर याँ पूझगी या महरे कहें दे उन्शानों इनु चुनों जिदो चुनियां दे विच्वत तेन मिर्चा साबत रह गिया कहें दे देख ओ रंग जेब खुदादा नियावेख तुदे दोना तर्मादो एक तर्म करना जोना सा खदा दमादो तिन करने जोना एकु सत नाम शिरी वाए गुरू एना दोना तर्मादे विचोन तीजा तर्म पैदा होवेगा ये दोनो तर्म तीजे तर्म नाल प्यार रखनगे एक दोनों बची रेन गे जड़ा ओदे नाल अड़ेगा खंगेगा ओदिया एस देश देविचों जड़ा पुटिया जान गिया राज़िदा तक तब उट जावेगा गुरु तेख बादर सहीब जी ने एक बचन की थे दसबें बातशा गुरु गोमिंस Najeeब जी ने ओबचन पगाये ने उना दी गुरु खाल साओ जी एक बानी है जिमें आसाओ जी दी बाहर दे शंद शक्टे हैं ना ते पिर आसाओ जी दी बाहर है एदाएं गुरु गोविन सिंग साहभ जी ने करपान दी उस्तदे वेच शक्के लिखे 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 लिए ओ गुरु खाल साहजी शे शक्के ने ते फिर करपान दी उस्तदे वेच एक वार लिखी है उदे गुरु खाल साजी शेस वही है ने पहले रागी साहब उनों गाउंदे उन्दे सी उपटना साहब भीड है उदे विच गुरु खाल साजी उबानी लिखी है उदे विच सच्चे पादशा जी लिख देने दुहू पंथ मैं पंथ तीसर प्रविसा जगे सिंग जो दे तरे नील पे साहब साहब जी कहन दे विच तीजा पंथ जा गया है ओ पंथ केड़ा है ओ नीले बाने पैनने वाला पंथ है नील तारी गुरु का खाल साहब जो नीले रंग दा बाना पैने गा नीले रंग दिया दस्तारा बने गा बादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादा लगाया सी। जिते आपनी सबारे वेचे बविंजा कभी रखे सी, उते मारह सहब जीने बती लखारी भी रखे हुए सी, उना लखारियां दे शरोमनी सी बाबा दीव सिंग जी, एना ला काम उन्दा सी, आद पांच गरंती जी, दे दास गरंती जी, एना दोना नो लिखी जाना, जिते जाब सहब भी ना लिख दे सी, ऐसे आप फुथियां लिख दे सी, जिदों करुखार साजी वसाकी दा जोड मिला हुना, जाह ले माले दा जोड मिला हुना, ते संगताने अनादपर सहब जाना, दे मारह सहब जीने पुथि बख्षी देनी, दे काया देना पी, आप तो लिया करो इनु पढ़एा करो इनु सुनेया करो ते बगते गुरु खाल साहजी पांच गरंथी दास गरंथी दे परकाश आम पिंडा देवे चुंदें देसी उत्छे गुरु कें सिखाने जाके मत्था टेक लेना पूजा अरचना कर लेनी मुख्वाक लेना मारे सहाब जी पुथी सहीव दा परकाश कीता ते सब तो पहले गुरू खाल साजी अमर तवेले तंबू सहीव आरे अस्थान ते नितने में दिया बानिया दा पाठ होया इत्यास कारा ने लिखिया भी होते 32 वही भी पड़े गए ये नो 33 वही कहन दिया अमर तवेले चंडी दी वार भी होते पड़ी गई है जिदन खाल साजना सी उदन गुरू खाल साजी आसाजी दी वार दा कीरतन भी होया है तंबू सहीव आरे इस्थान ते जिन वाज कल बड़े सतकार दे नाल तक्त शिरीकेस कार सहीव कहन दी थे ते प्यारे पाई मनी सिंग जी उना ने वसाख दे मिने दी कथा भी किती है उते बैठ की जिदन करू खाल साजी वसाख दे मिने दी कथा पोग पे आई अथे तो आडे भी कथा उन्दी है साथ आठो जी पोग पेंदा जी पोग पहन तो बाद मारह सहीव जी ने अपने मियान दे विच्वत लवार बार कड़ी है अठक वजे दा टैम सी जो इतिहास कारा है ने लिखिया आई अठक वजे मारह सहीव जी ने निले रंग दा बाना पहने आसे गुरु खाल सहीव जी गुरु किया साखिया जो उसमें दे पाटने उना दी भी गवाई मिल दी है भी मारह सहीव जी ने निले रंग दा बस्तर पहने आसे अपने गार निले रंग दा चोला पाया आसे निले रंग दा दमाला सजाया आसे एक गुरू खाल साजी दसमें पाथशा दे वेले पाई गुर्दार सिंग जी होए ने जो मारा साहब जी दे भविंजा कवियां दे विचों शुरमनी कवी होए ने उना ने गुरू खाल साजी एक वार लिखी है जिदे वेच गुरु गोविन सिंग साहब जी अस्तद कीती हुई है चाली वारा पाई गुर्दास साहब पले दिया ने एक तालमी वार पाई गुर्दास सिंग जी दी है जो पाई बेलो के पर वार दे विच्व होए ने पाई गुर्दास जी पले को लवी चोवे ने उना ने गुरु खाल साजी वार लिखी है ते उने वेच उना ने लिखे आए उपजे संग प्यंगी है नी लंबर तारा नीले अंबर नीले रंग दे कप्ड़ें दी गल कीती है उपकेंदे ने की माराज गुरु खाल साजी करपान उची चुकी ते माराज साहब जी ने क्या पी आज सानू सिर्दी लोड है गुरु खाल साजी नीमिया पागे पे गुरु खाल साहब ते सिखानू ये बटन लग पे आए इस सिख पंथ के में चलेगा मारे सहीब जी ने तिन दफ़ा क्या एतान गुरु गुबिंद सिंग जी ने एक प्यारे पाई दया सिंग जी उठे ने उन मारे सहीब जी ने करपान चुक करके गुरु खालसा जी सीसा दी मंग क्यों कीती है गुरु गुर्ण सहीब जी देवेच एक तो कहुंदी है पहला मरन कबूल जीवन की शाड़ आस हुह सबना की रेनुका तवाव हमारे पास मारे सहीब जी ने क्या जीड़ा खालसा आज जासी साजन लगे है ना एक खालसे दी बन्याद मौत दे उती है एक गुरु के खालसे नो कोई मौत दा खाफ नहीं होवेगा जीड़ा अमर्त शक एगा जंग बड़े पैने ने शहादता उनिया ने अमर्त यो शक यो जीड़ा गुरु वास्ते पुर्बानी दे नो तियार है ये मार्त साहब जी ने मौत दा खाफ ते पहला है चक देता है ये खालसे नो मौत दा खाफ नहीं है दुज्या गुरु खालसाजी मां पुर्खे भी दास देने जिदोना बमारी बद जावे उस वक्त डेक्टर प्रशन कर देने ते प्रशन करके आंग काट देने जा सरजरी कर देने गुरु खालसाजी काम करोद लो मौं कार दी ते जिदे सनातनी करम कार सी उना दी बमारी बड़ी वाद गी सी ते सच्चे पाध शाजी ने सीस ताट देना लो जुदा करके न ओ बमारी खत्म करके ते मुड शुद गुरु का खालसा सरजीत की ताखु सतना आम शिरी वाएगे ऐस वास ते मारा सहब जी ने सीस लएगे पाई सहब पाई गुर्दा सिंग जी ने एक तोग लिखी है जे दे उपर ववाद उठदा है क्योंकि ते आसा अपन सार्याने सुने आए सांत बाबा गरदीब सिंग जी आउना ने उना ने भी सनवना आए कल भी ग्यानी सिंगा ने सुनाया होएगा टीमिया दे उपर भी तुसा सुनया होएगा पर गुरु कालसा जी आज यापन उना ततादे विचार करनी हैं जिड़े तात मिशूर ने जिड़े नवे ने अलौकक ने मुसघ ही ने गुरु के खालसे दी जी में साजिना कीती है पाई गुरु दार सिंग जी ने लिखिया गुरु सिमर मनाई कालका खंडे की वेला उनना ने कालका शबत लिखिए है भुटे गुरु खालसा जीब कालका तो अनर्जी कर लेंदेने भी है की कालका लिख दिती है गुरु खालसा जी शबद सोही ने पर जे उना नो आपा सनातनी अर्थां मेच वे खांगे तो ना दे मैने ओर ने प्राने दूपा हीचारे जे जावांगे उना दे मीने को ओर ने शब्द हो रही है गुरमत दी कसवटी दे वे खांगे ते हो दा मीनिंग हो रहा है उदारन ता हुरते गुरू गुरान सहीब जी दे वेचे राम शब्द हो दा है किनी वार राम शब्द हो दा है डिक्टर मन्जी सिंग जी बैठे ने, गरंथी बाबा जी सिंग जी बैठे ने, स्याने ने गुरु गरंज साहब जी देवेच वाहे गुरु शब्द पंच दास दफ़ा आया होएगा राम शब्द जादा आया है, वाहे गुरु शब्द बहुत काटा आया है पताने जा करके वाई गुरु शब्द लिखे आए बाकी गुरु खाल साजी राम शब्द आया है उन्जेडे अर्सकारन वाले ने ओ कहन दे जी ये तरेते जोगदे राम दी गाल ला है गुरु खाल साजी तरेते जोगदे वेचे राम चंदर होया राम शब्द बेदा विच भी मिलदा है ते बेद ते सत्योग देविच लिखे होए ने उदो दे राम चिंदर एजी सी राम शब्द संस्क्रित पाशादा है ये दा मीनंग है जो सार यां विचे रम्या होए जो सार यां देविच बैठा होए पिद्वाना ने एक चौबवई लिखी है एक राम दश्रत का बेटा एक राम कटकट में लेटा एक राम का सकल पसारा एक राम सब होते नियारा उन्हाने राम दे चार मीनं कीते गुरू ग्रेंस है विचे जेड़ा राम लिखिया होया है ओ वाए गुरू दा नाम है जो सारे आँ दे विच बैठा है जड़ा जाट वेच भी बैठा है दे मजभी सिंग विच भी बैठा है गुरू ग्रेंस है दे विच ओ राम दी गल है जड़ा गुरू खाल साजी तरेते जोग दा राम चंदर होया है और दे मर्यादा अपनी पालदा रहा दे शुद्रा दे नाल वहर करदा रहा है गुरू रहन सेहव दे वेचा उस राम दी घल नी नहीं है मारा आयते केंदे ने सब अपर राम बोला है राम बोला है एकल माटी कुंजर चीटी पांजन है बहुना नारे इस से तरीके नार गुरु खाल साह जी पगवती शबत है अरदास देवे चौंदा ये प्रिसम पगवती सिमर कै गुरु नान के लहीं ते आए गुरु खाल साह जी कंजाजी ते आओ जी मत भिरगी है ओकेंदे पगवती नाम दुरु गादा आए ओकेंदे ने प्रिसम सातनाम सिमर कै गुरु नान के लहीं ते आए उनाने अरदास ही बदल दती है एवी गुरु खाल साह जी बुड़ के साह में शबे देखे है पगवती दा मीनंग जिते दुरु गाए ओते पगवती दा मीनंग करपान मी है मारह साहब जी ने चंडी दिवार वेच लिगया लई पगवती दुर्ग सा वर जगन पारे दुरु गाने अपने हाथ वेच पगवती मीनंग करपान लई इसे त्रीके ले नाल का गुरू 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 का गुर जितो कंदेरे मैरह सहिभ जी ने अमर्त सेंचार करना सी विए सज्जे पात्षा ने करपान जो मनाया है करपाननो मनाया थिती है करपान ने हर गला ह Apparently ने पंजय सेthis कि एक दसए पात्षा गुरु गोमे सिंह सभो gift zeggen गरंत है ज्यदा नामस हर्बलव परकाष गरंत उदे में चमारे सहीब जिने खालसे थे बड़ी बड़ी आई कीती है जिड़े आपा शब्द पर्दे हैं ना खालसा मेरा रूप है खास खालसे मैं हूँ करू नवास खालसा मेरा सजन सूरा खालसा मेरा सद्वर पूरा हाँ खालसे का खालसा मेरो ओत पोत सागर बंदेरो खालसा अकाल पुर्ख की भाउज प्रग्टियो खालसा प्रमातम को माउज ए शब्द सर्बलो प्रकाश ग्राथ विच लिगे ने मारा सहीब जी ने उदे वेकी मारा सहीब ने लिखिया ए केंदे गुरू के खालसे दी मां काउने मा पगवती पिता काल पुर्ख गोदलियो देखास पली कलगी तार जी कहें देने गुरू के खालसे दी माता की है करपान है ते पिता काउन है अकाल पुर्ख प्रमेशर है क्योंकि गुरू खालसा जी करपान तो गुरू के खालसे दा जन्म होया है करपान तो गुरु के खालसे दा अवतार होया आए मारा हसाइव जी ने पंज़ान सिंगान दे सीज लएने फिर मारा हसाइव जी ने खंडे बाटे दे नाल अमरत तियार कीता आए पहले मुस्नेरा रखे आए उपर गुरु खालसा जी लोए दा बाटा रखे आए बाण याँ दबाढ गीता है कि एधन देने इत्यास वच किते लिखिया कि मारे सहीब जी ने पंजाब आण दा पाढ गीता है गुरू खालसा जी एक होए ने पाई जयता जी जिड़े गुरू खालसा जी एक उच्च कोटी दे कभी भी इसान है एक गुरु का अरते शर्दा रखन वाले इसान उन्हाने एक गरंथ लिखिया ये श्री गुर कथा गरंथ उपढ़न वाला गरंथ है चोटा जा गरंथ है वो बहुता बड़ा नहीं है उजे विच उन्हा लिखिया जाते तार नहार तार लिए रंग रेटडे गुर पार्स ने कार दिये रंग रेटे गुर के बेटडे उन्हे विच गुरु खालसा जी पाई जैता जी ने अमर्द बिर लिखी है इमारे सहीब जी ने अमर्द त्यार के में कीता है के में मारे सहीब जी ने पहले कंबल विशाया आए फिर सुनेरा रखे आए फिर लुए दा बाटा रखे आए फिर खंडा पे रियाए फिर करपान फिर पंजाब आनियां दा पाठ फिर गुरु खाल साजी रहता कुरेता ते पाही जैता जी मारे दे समकाली ओनाने कलमबद कीता है प्रफेसर गुर्मक सिंग जी ओनार एक रहत समपादन कीता है ते पाही जवार सिंग जी दी दिकान तो शेयदे मिल जाए उथ लियाके उनों पड़े हो उदे विचो तो आनू पता लगेगा भी मारे सहभ जी ने केमे अमरत संचार कीता सी केमे गुरु का खाल साजिया सी करके ते पांचे तडांदे रखे सीस जोड़के ते मुख वेच सेर वेच गिसां वेच अखां वेच अमरत पाके आख्या जी वाहे गुरु जी का खाल सा वाहे गुरु जी की बदे ते पंजा सिंगा ने वी अगुआ के वाहे गुरु जी का खाल सा वाहे गुरु जी की ब बते मारा साहिब जी ने पंच प्यारी साज देते हैं, गुरु खाल साजी पंजा प्यारियां दे नाम हुई, एक गुरु खाल साजी अपने आप दे वेचे प्रेजना वाचिक दे, देखो गुरु खाल साजी, पहले प्यारे पाई दया संग जी उठे ने, बाद वेच गुरु खाल साजी तर्मचांद जी उठे ने, बाद वेच हिम्मत जी उठे ने, मोकम जी उठे ने, सहभ जी उठे ने, एक गुरु खाल साजी पंज नाम हुई अपने आप दे वेचे एक प्रेरना हुँदे, देखो गुरु खाल साजी दे वेचे लिखे आए, गुरु खाल साह जी तरमदा जिड़ा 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 जिड़ भी कुछंडा चाहिсь है दास गहने लिकेने सरबलू परकाश गरंत वेचे पहला गहन ड्या लिकया निए कि मेरा खालसा हो है जिर दे मानवेच जिर दे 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 हाई जिर दे मानवेच दे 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 ऐ ही नहीं ओ क्रपान पा के वो खालसा नहीं मेरा बार सकता अंत्रीवी को नहीं है समा कि ते मेले हते आपका उना नो विचारांगे जड़े गुरू गोविन संग जी ने गुरू के खालसे दे दास गोना दास अउगना ते फिर साहिम जी ने वो लेख के ना बाद विच लिखे आए दास गराही दास त्यागी अस खालसा परदान दास गुना दा तारनी ते दस अउगना दा त्यागी ऐसा मेरा गुरू का खालसा परदान होएगा मेरा गुरू का खालसा शुरूमनी होएगा उस खालसे दा जहान मेंच सनी कोई ने होएगा ओ मेरा गुरू का खालसा लासानी होएगा ओ अदुती होएगा उदे वर्गा दूजानी जहान में चूबेगा मारह सहीब जीने क्या पहली दया फिर गुरू खालसा जी तर्माया जिडे बंदे दे मानवी चे दया नी ओ तर्मी नी ये हो सकता पामे लखां कोई लबास बनाई पिरे लखां पामे गुरू खालसा जी ओ पेख बनाई पिरे जिडे मानवी चे दया नी ओ गुरू खालसा जी तर्मी नी जी हो सकता जिडे मानवी चे दया हे ना पामे ओ पेखी लबासी ना होए ओ तर्मी उन्दा जी गुरु खार साजी, मोके दे मां पुरक, बाबा पाला संह जी मान विच डया सी पे एक कोई नी सी ते और ना वर्गा तर्मी जःान देओ ते कोई नी सी और ना दा जीवन देखो किनी दया सी कीडिया काड़ हा दे उपर भी हो मां पुरक ने दया कीती गुरु खाल साजी डिगे वे जन्वरा थी उन्ने दया कीती उस वेरे उठ गे तोड़ा कीता सी भी मैं शिनान करां थे दवादा बाणी पड़ा मेरा अमर्द वेला पजा जान्दा जी उवेदा सी भी कोई गाईं खुदे वेचत नी किते डिगपाई तोई बेवेचत नी डिगपाई ओ अमर्द वेले उठकार की उन्हादी संभाल करदा सी ते देने चड़े गुरू खाल साजी कई वार इशनान सोददा सी ओ माँ बूर्ख एए गुरू खाल साजी दया एए तर्मा ते ओ माँ परुखदा चमा जुगां दे विच ना आए ओ वाँ पुर्खदी कमाई वड़ी है बड़े बड़े संतों माँ पुर्खणों नेगे न्यूजीलाण दे वेच गुरू खालसा जी साड़े बद्यार्ती रहने ने ओ जादा सुमन रखदे ने टकसाल दे नाल टकसाल दी मर्यादा दे तारनी ने दे बड़े गटड़ भी ने दे बड़े अपने आप दे वेचे ते गुरू खालसा जी ओ कहन दे भी जिदन बाबा पाला संग जी चिड़ाई कर गे ना असीनी सी जान दे भी बाबा पाला संग काउन है और साड़े मुक्तो जिकारे उदे नाम दे निकल दे सी आपको सत नाम शिरी वाएग ऐसा हो माँ पूर कसी उन्योर कुरू खालसा जी हरे एक दे एनु बुलूंदे लिगा कारण की उदे माण वी चे दया से ये दे माण वी चे दया है ओ तर्मी बन जानता है जेदा तर्मी बन गया उदे माण वी चे हिमत आ जाया दी है और किसे दा खौफ निगे करता संत गयानी जर呢ilar सिंग जी किसे दा खौ़ब नी सी कर दे उना वेची हिम्त है जिए वेची हिम्त आ गई ओपर प्रवार दें आल मोह नीजे कर दा उदा कम उजा जगाना है संत गयानी जर呢iam सिंग जी खाल सब पर रृइड़ा वाले कि ते करो मेलना आजाना ते सिंगा नो करना भी लगे आजो मैं कल्यानी मिलना ये देनाल अलाके खलो जो मेरे आके कोई मोह ही नहीं सी पिपड़ दे राह मैं को देदवां दो मेरे पोतने जुआग ने कोई मोह नहीं सी तो माँ पुर्ख देता ही ते गुर्व खालसा जी जेदा मो काम हो गया फिर वो दिलांदा मालक बन जानदा है वो साहिब बन जानदा है वो दिलांदे राज करदा है संत गयानी जर्नायल सिंग जी खालसा पिटरावाले उना ना ना जवानदे दिलांदे राज कीता है ते बाबा पाला हसिंग जी ओनाने मी नाउजवाना दे दिलां दे राज गीता है ए दो माँ पुर्ख नाउजवाना दे दिलां दे तड़कन होए जी पंज प्यारे आंदे नामी पढ़ लो स्वेरे उठके प्यारे पाई दया सिंग जी, प्यारे पाई तर्म सिंग जी, प्यारे पाई हमद सिंग जी, प्यारे पाई मोकम सिंग जी, प्यारे पाई सहब सिंग जी, पंजा तो ही उपदेश में जंदा है, क्योंकि ये सहब जी ने पूरा सेट बनाया सी, तुर्दरगा तो बनाया सी, प पूर्देने वाई गुरु अकाल पुर्ख प्रमेशर दिनाल। पंजाप यारियान दे नामादे विचोई एक पूरन गुर्सिक मान जानदा है। मारह सहीव जी ने पंजाप यारियान अमरत पलाया। उपदेश कीता जागत जोत जपैन सुबासुर। एक बिनामन नैक नयान पूरन प्रेम परतीत सजाब रात गोर मड़ी मट पूल नामाने। कि मेरा सिख कब्रानों ना मने मेरा सिख मर्यानों ना मने मेरा सिख दीवे ना जगाउदा पिरे मेरा सिख आपने कारदे विच कब्राना बनाउदा पिरे और जागत जोत नो मने जड़ी जोत हरेक दे हरदे विच जगदी पई है उनों ने मेरा गुरू का से खा एप अटवन्याच लिखिया कि मारा साहिब जी ने पंजा पे आ रहा रहा नू आई उपदीश लिता जागत जोदा उपदीश लिता बाद विच गुरू खाल साजी पांच से खोर मेरे बार के खलोगे उन्हा कहा थे कामे बड़ा सोखा है से वाट के मारा इने फिर जोड देने है चलो आपा में जडा लेने है पांच और खलोगे उठ करके कहा लगे नीमिया पांजा मारा साहब जी कहा थे गुरू को सिंगो क्यों आवे निमोची ने जो के खलोते हो कहांदे सचे पादशा साड़े भी सेर लेलो दे सानुमी प्यारे बना दो सानुमी अमर्थदी पॉल दे दो मारा साहब जी कहांदे वो इक्के वार ही होना सी हो ने सी से ले जाने वो प्यारे कोई बानने सी एही पांच प्यारे पर तुसी उटके खलोते हो सास कीता है तुसी पंत दे वेचे पंच बीर करके जाने जाओगे अखो सत नाम श्री भाई देवा सिंग टैल सिंग इशर सिंग हदे सिंग राम सिंग एप पंजा सिना दे नाम है आर सिंग जी ना पाने दे मानकोश वेच लिखिया भी ये पंच मुगते होए दे चाली मुगते मुगते मुगसर साह बाले वक्रे ने इना न मारह ने पंजा मुगतें दे खताब देता पंजवेच गुरू खाल साजी जड़े विदवान ने जा पराणे माँ पर रुखने उना ने इना नो पंच बीर ही लिखिया है पाटवेच वेच वी खाल सा मूल मंतर वेच वी इना दा नाम पंच बीर आया है मारह ने अमरत शिकाया कया लगे तुसी गुरू के खाल से दे उन रहत मर्यादा लिखो पापा और साह बेना नो पेज देता एक गुरू के खाल से दी रहनी लिख दे रहे सिमरन कर दे रहे सिमरन कर दे कर दे जो जल मैं जल आये खटाना ते हो जोती संग ते इमेंज गुरू खाल साजी ए जड़े पाँच बीर सी ना ए पाउन रूप हो गए ते साहभ जी ने बचन की ता जिते भी बिवता दे समय मेरा सिखे ना पंजानू चेते करेगा ना ए मेरे पांच उत्या करके सहाइता करनगे एक साहभ जी दे बोलने ना आप लड़ू ना फाउज लड़ाऊँ पाट बीरन से ती बांद मगाऊँ ना शाटू खलक ना शाटू बलक तराज साज बांद मगाऊँ बोच एक मान के एंदे उनमें हाप नहीं लड़ना उनमें ना बीरां कोई सारी काम करऊने है इत्यास वेचे लिखिया मिलदा है जिदो हमारे सहाइब जी ने बाबा बंदा बादर नो तो रहा है इमारे ने क्या बंदा बादर ले पांज तीर ते पंजाब भदे करे आ उ कहाँ लगा सज्ज पाद्शाओ अब पंजा तीरा दे ना लेक बने हकूमत ते पंज तीर की कारन गी सहाइब जी कहाँ लगे इना नो तीर ना जाना एक अला तीरा लखां खंडा ब्रहमंडा नो गर्क करन दी समरता रगदाए एना लू एनो अबोग बाहर जाने अबोग बाहर ने है एनो चिलाओं दी लोडनी है एनो तनक्ते चिलेते रखी एक शवद मार रईदा बड़ा प्यारा अकाल पुर्ख की रच्छा हमने सर्बलो दी रच्छा हमने सर्बकाल जी दी रच्छा हमने सर्बलो जी दी सदा रच्छा हमने इत्यास वीच लिखिया है पाई केतने सिंग जी ने ओ कहने दे सच्चे पादशा जी ने शबद बख्षिया कांदे तनके दे चिले दे रख गया शब्द पढ़ना है पांच बीर दे श्यानवे करोड़ा समान वे जा जाएगा गुरू का खालसा शीदी पहुजां ओ अप पही काम कारदेन के सारा तैनों नहीं कुछ करन दी लोड़ ए समरत्था दे ताक्त सची पात्षा ने बख्षी ह को कि मारा इदा सर्बलो दे नाव बड़ा प्यार से मेरे कुछ समानी अकाल पुर्ख दे तेना वतार हुए ने एक मांकाल दा वतार जिला जिकरी चारसू पंजवेच लित्रवेच गुर्गोमे संग ने कीता है एक सर्बलो अवतार हुए आए एक गुरू नानक दे इशर दे वतार ने बिशिनो जी दे चवी अवतार वक्रे ने सर्बलो प्रकाश गरंत पड़े ओदे वेच मारा इने एक गासा खोल के लिखी है ओदे वेच सर्बलो अवतार बारे जिकर कीता है लोगे दा सरीर ओदी जबान खंडा सी है गुरू खालसा जी आज दे रोम न इशेहतर सान तिखे तिखे दिखे पैरवी लोई जी सानolo गुरु कोवें सिप सहब जी कहां थे ओबन्धाकादा ओबतार कादा अकाल पुर अर थे जाबदा सी पी ज दना समीर परवच्पृ जि कुलूता होवे हैं ऐसा ओबतार सी ही अकाल पुर्ख परमेंशिय हैं ओदी शुबा विच माराज ने चार तुका लखी जिदन माराज अकाल उस्तत लिẵeren लगए पायमानी सिंग जी काया लगए सच्च पाथशा अपने हथानाल कुछ लिख देओ माराज ने चार तुका लिख देओ माराज ने क्या बीर तेरी सहायता करंगे गुरू खालसा जी उना पंच बीरानों मारा सहीव जी ने नवाजिया उना दे प्रती एक स्वया उचारिया जो दसम पाध्शा दी बाड़ी विच लिखिया हुंदा जीनु चुम्तीवा स्वया सिर्क संप्रदावा विच पढ़ देने जिसके बस्तक गुरहास तरयो वो जानत है सबके कटकी अंतर आतम प्रगास पयो है फूट गयो प्रामकी मटकी ऐ मारा सहीव जी ने स्वया उना दे बाड़ी पढ़िया फिर गुरू गरीब नवाज जीनु प्यारे पाइदाया संगने क्या मारा जी गुरू के खाल से दी रहनी बावत वी दसो पहले दी रहनी सी पिस सिखा ने कठेया उना दे गुरू मारा जी चरन तो उने उना नो शाक लेना चरनामत अज खंडे दी पाउल आप जी ने बख्शी देती है खंडे दे पौँल चला देती है रहनी में दस्थ करो गोगी रहनी गुडे घुरू खाल साजी हुडी ही बदल दा रहा है ज्यब्यू नांभ स리 जी दे वेले पहले गुरू खाल साजी सत करता है कहने इसी इतिअरस होगी जिकर होगी आए गुरु अमर्दार सहीव जी दा वेला आया उना दे आसकवी संतोग सिंग ने लिखिया है ते फिर सिख एक दुझे दे चरनी आतलोना ते पहला साथकरतार कहना फिर कहना गुरु पला करे एक दुझे दे चरना दे मत्था टेकना एर इती भी चालती रही है बाद विचे Sm पाद्शा गैले वहे गुरु जी का खालसा वहे गुझे की पते ए मर्यादा भजी है कडा प्रशादी मर्यादा भी ऐसी है पहले सथ गुरु तो लेके पंजा सथ गुरा तक सिखण त्यार करना कडा प्रशादी में आया היא कप्ड़ा पाया ना खुसत नाम शिरीवे गुरु नाम सहब दा पंजा लगा ओगा ओगा जे ना लगना दे सिखां शकना ही ना दब देना कहना सद गुरा ने पोग नहीं लाया काबल कंदार वे चाज़ तक पोगें जी लगदा रहा है उद्रें जी लओंदे रहे गुरु के सिखां बाद वे चोकिते अकार तक साहब आए संत गयानी गुरु बजन सिंग जी दे वेले उननों पता लगा भी उनकर पांदी मर्यादा चल गई है च्छे में पाधचा तो लहके नामे पाधचा तक तीर दी नोक दे नार पोग लगदा रहा है साच गांड हजूर साहब घुरु खाल साहश जी तीर दी नोक नार पोग लगदा सी फित संत के आए निग गुरु बजन सिंग जी गए वो कहां लगे मुहनते कलगी तार जी ने करपान दी मर्यादा चिला देती है उप जारी से लगे उनजे बदली थे पिर रौला पहेगा संद कहां लगे भी पिछों दे रहन दो तीर वाँगी अगे जिते तीर दी मुखी है उटे करपान लगा लेग उटे देखो गुरू खाल साजी ता है भोगला जिता करपान बड़ी लम्य होंदी है अगे गुरू खाल साजी चोटी करपान ते पिछे तीर वाँग होंदी है इन जी ए मर्यादा चेंज होंदी रही है फिर जो मर्यादा तो संपूरन रूपकल गी ता हर जी ने बख्षिया है ते मारे साहिब ने फिर गुरू खाल साजी प्यारे पाइदाया संग्दे पुच्छन ते निशाने सिखी पांच अर्फ अस्त काफ हर्गिस ना बाशद अजी पांच मुआफ कड़ा कार्दू का शिकंगे बिदां बिला के सहे चस्त जुमले निशां हुका अजामत हलालो हरां बारीशे इना कर्दूरू स्याव भांग ए मर्यादा बख्षिया पांच कक्यां दे तारनी रहना है केस रखनी है कड़ा पौना एं कृपान एं किशेरा एं ये पांच कक्ये तारनी है मारा जिने क्या जिक केस नहीं न आएक चार कोई पाई बेक कोई मुलनी जिये हैगा गुरू खालसा जी को ने बन दे जिनू चार को बादो उने खालसा थोड़ा बन जाना है किते जिनना चेरे केस नहीं और चेरे खाल साथ नहीं ये गुसा ना करे ओ आजिकाल गुरू खाल साजी ऐहो जावी समझ चल गया दुखा हुदा आए बार किनेडा अमरीका जिना मैं सुने आए पकाद नहीं पता भी अमर्द से चार हुदा है उसे पांच प्यारे बड़ा की प्रेर्द कार देने और के देने भी आप रवटे को उटे मुनलो एक वारी ते भीरा मर्द शागले हुदा है ऐस सरजरी चल ले है शायद कोई कि बाद वे मुनलो ते आउदे ही नहीं है गुरू खाल साजी जिन्या हो जा कर्म कर ले हुदा कोई प्रवान नहीं जिन्हें मिसके का मकीता है जाने हैं जाने हो गया हो वक्री गल है जिन्हें गया भी पहला कर लो सरजरी ते बेरे अमर दे शागला गे ते नाले गुरुदा भी अपा हुकम मन लिया दे नाले अपनी मी गल जाली ऐ गुरु खारसा जी क्रेट तो भी बड़ी बज्जर क्रेट है फिर मारे सहिब जी ने बंजा अहाईआन दी गल किती है और जी ते चार क्रेट हैं मशुछने पर पंज है जो माराज ने गल किती है हाहा हुका हाहा हजामत हाहा हलाल हाहा हरामत हाहा हिना हिना मेंदी नू कहन दे है देड़ी गुरु खाल साजी अप अल्हा के जवान बन दे है न नू कहन दे है इस वास ते गुरु के खाल से ना हुका पीना ना हजामत करऊनी ना हलाल खाना ना हराम कुगना ना मेंदी लोनी ना सिरनो ना मोनो ओए गुरू के खाल से दिरैनी माराज ने दसी है ते रहत नाम्या विच बोलने अकाल पुरुख के बजन से हो प्रेक्टिव पंथ महान गरंथ पंथ गुर्मन नी है तारे सकल कुलान जिड़ा गुरु गरंथ सही बनू ते गुरु के पंथ नू गुरु मनेगा ओ अपने कुलां तार लवीगा खालसा अकाल पुर्ख की पाउज ए अकाल पुर्ख दी पाउज है एक गुरु खालसा जी किसे सरकार दी किसे देश दी किसे दाइरे दी पहुझ नहीं है महराज ने क्या है भी जितो सूर्ज चढ़दा आए जिजा के डुबदा है उत्थो तक गुरु के खालसे ता बोल बाला है को गुरु का खालसा हुए राज करेगा खालसा अपकी रहे न कोई पैलना खालसा उन दी लोड है खालसे अपां बंदे नहीं पहे जितन गुरु जीदा होकम आगया हो तन खालसे अपां बंद जाना है यानि प्रताब सिंग जी सचगाड हजूर से बड़ा लंबा समा उनना सिवा कीती उनना आखरी बचन कहा कि मैं भते कर देनी है क्योंकि साथे बहुती सतकार ज्योग मां पुरुख संत बाबा गुरुदीब सिंग जी खिजाले बाले वो बैठे ने उनना ने हाजरी परनी है ओ कैंदे भी दुवाली था पुरुब होना है न उस और सारे शहितर है अगे साहब अंदर गराणसाहब माराजी दे गुरु गराणसाहब जी हूर पुर्थी साहब सारे बाहर वो दे दे मैं धरवाजे वे जो खड़ा दे संग साहब जी मिनों पकडा रहे दे मैं अगर देई जा रहा एक माराए थी पुथी आई उठी आई और अगरों में पत्रे भटे वजी ते पिछों में पटे वजी ते मैं गैद देखा थे सहीं भी आएकी आए टेम बहुत थोड़ा सी को पिछों आ रहा कि जा रहा और से देनी सारी सुभाई करके चंदोए पक्षे सारा कुछ लाके तो फिर शामानों गुरु साहिब जा संगासन से जाउना होता है गहांदे मैं मुथी खुली पड़ी rooted कटरगी तारदा ते प्यारे पाई दया सिंग दा संभाद लिखिया हो याँसी तो की लिखिया सी प्यारे पाई दया सिंग जी पुष्देने करगी तारजी नो कलगी तर पादशा सेंग देखनी साजदा उस इशानवे करूड देंग लाँ करी जान देओ इशानवे करूड भौजां साज देनिया है तक कलगी तार जी ने फरमाया जिदन अकाल पुर्ख प्रमेशर दा होकम हो या प्यारे दया सेंग जी हवाई हो जी चला दाँगे जिननों जाके लग दी जाएगी और अपी खालसा सजदा जाएगा अखु सफना आवन शिरी भाएगा जै कितन वाई और उनों पाया उदन माराज ने हवाई ऐसी चला देनी है थोड़ी जी हवाई चल पी है देखो बहुत सारे नौजवान गुरू का बाना तार देनी है उनना नो कहिंदा थोड़ा कोई है एक गुरू खालसा जी माता रादा स्वामी ड्यूटी कर दी है कला कला पुत्तर है उनना दे हासुदाल देवेचे बाप एगरी कल्चर मेक में देवेच बड़ा अफसर है उपड़े लिखे ने थे ओगे पुत्र खालसा का जी पड़दा है ते बाना उनने पाके रखना है बड़ी केट रखनी है उच बाना रखना है ते जिदों ने जाना देवदा बाना पारा है पारा आग लगी भी तेरा थे कोई ऐसा नहीं सी कारबार दा उगेंदा में नुमाराइदे होक्म होया है बाने दो बिना बेथर या आनी जाना ऐसा महराइज सहीब जी ने हवा चिला देनी है जिदों महराइज नो पाया सारी खालसे साजी जाने है गुर्व खालसा जी एक काल परकदाई होक्म है लोगी महराइज सहीब जी ने बोलने पंजा बानियां दा नितनेम करे पंजे मेरा रूप सदावेंगे पंजा बानियां दा नितनेम करेंगे मेरा रूप होनगे एक वेला आएगा दाल पिरन वांग पो बकड़ा दे अपो अपने मात ठहरामेंगे एक वेला आए भी लिगया भी एहो जाएगा भी दाल पो बकड़ा वांगो बिरन गे वक्षो बक्रे जते बड़ी पाटो ताड़ पैगी वो पैई होई है इमार आएगे बचन ने पांक साखी गरांथ दे तो गुरु खालसा जी गुरु के खालसे दे प्रकाश दे आड़े दी सब संगतानों लाख लाख बदाई होई होई बहुत सदकार जो प्रबंद कमेटी है डर्क्टर मंजीर सिंग जी गुरु मखजान ने नाल दवादारू भी कर देने ते नाल गुरु खालसा जी एना दे तो गुरुमाराई साथ जी कसादी भी सिवा लगे होई ने ने नगरदे ने विच किसाभी कर देने जोड़ देने जित्वी समा मिले उत्वी गुरु खालसा जी हाजरियां पर देने माप पुर्ख बाबा ठाकुरु सिंग जी ने इननो लाग लाई है तो इना दे उद्धम सदका बाई जोवन जी सिंग जी जो आप दे लगर दे ग्यानी सिंग ने ते मेरे कोलों गुरु खाल साजी पढ़ दे भी ने तो होर भी कथा कर देने जलाल भी खसमे मी गुर्दवरा चिलें अनना खैब भी ते ने चार थां कथा दी हाजरी पर देने तो इना दे उद्धम सदका दे प्रबंद कमेटी होर गुरु के प्यारे सार याने प्रोग्राम बनाया सार यां दा तान्वाद उचेचेता औरते माँ पर कुसंत बाबा गुरुदीब संग जी पहुंचे ने उना दातानवाद उना हाजरी पारनी आए क्योंकि जैसी दे अलाके दे ही है माँ पर कुछेचेता औरते उपड़े ने होई पुर्चोग दीखे माँ जी वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फते है